आज जैसा कि अष्टमी पूजन है और हर कोई माँ दुर्गा के महागौरी रूप का और कंजकों का पूजन कर अपना व्रत खोल रहा है। नवरात्रि में अष्टमी पूजन का विशेष महत्व माना जाता है। इस दिन माँ दुर्गा के महागौरी रूप का पूजन किया जाता है। सुंदर, अति गौर वर्ण होने के कारण इन्हें महागौरी कहा जाता है। महागौरी की आराधना से असंभव कार्य भी संभव हो जाते हैं। समस्त पापों का नाश होता है, सुख सौभाग्य की प्राप्ति होती है और हर मनोकामना पूर्ण होती है। नवरात्रि का आठवां दिन शक्ति स्वरूपा महागौरी का दिन होता है। इस दिन कन्या पूजन और उन्हें प्रेम पूर्वक भोजन कराने का अत्यंत महत्व है। सौभाग्य प्राप्ति और सुहाग की मंगल कामना लेकर माँ को चुनरी भेंट करने का भी इस दिन विशेष महत्व होता है। ऐसी मान्यता है कि माता के इस स्वरूप ने भगवान शिव को पाने के लिए कठोर तपस्या की थी। उनका शरीर काला पड़ गया। प्रसन्न होकर शिव ने उन्हें स्वीकार किया और उन पर गंगा जल डाला। इससे माता का शरीर कांतिवान और वर्ण गौर हो गया। तब से उनका नाम गौरी हो गया। इनका वाहन वृषभ अर्थात बैल है। उनकी एक भुजा अभय मुद्रा में है तो दूसरी भुजा में त्रिशूल है, तीसरी भुजा में डमरू है तो चौथी भुजा वर मुद्रा में है। इनके वस्त्र भी सफेद रंग के हैं और सभी आभूषण भी श्वेत हैं। महागौरी की आराधना से सोम चक्र जागृत होता है। इससे असंभव कार्य भी संभव हो जाते हैं। समस्त पापों का नाश होता है, सुख सौभाग्य की प्राप्ति होती है, हर मनोकामना पूर्ण होती है। भारतवर्ष में नवरात्रि का पर्व वर्ष में दो बार बड़ी श्रद्धा, भक्ति व हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है, जिसे वसंत व शारदीय नवरात्रि के नाम से जाना जाता है। माँ दुर्गा की पूजा व आराधना ठीक उसी प्रकार कल्याणकारी है जिस प्रकार अंधेरे में घिरे हुए संसार के लिए भगवान सूर्य की एक किरण। आदिशक्ति जगदम्बा की परम कृपा प्राप्त करने हेतु नवरात्रि में दुर्गाष्टमी व महानवमी पूजन का बड़ा ही महत्व है। इस अष्टमी व नवमी की कल्याणप्रद शुभ बेला श्रद्धालु भक्तजनों को मनवांछित फल देकर नौ दिनों तक लगातार चलने वाले व्रत व पूजन महोत्सव के संपन्न होने के संकेत देती हैं। माँ दुर्गा की आराधना से व्यक्ति एक सदगृहस्थ जीवन के अनेक शुभ लक्षणों, धन, ऐश्वर्य, पत्नी, पुत्र, पौत्र व स्वास्थ्य से युक्त हो जीवन के अंतिम लक्ष्य मोक्ष को भी सहज ही प्राप्त कर लेता है। इतना ही नहीं, बीमारी, महामारी, बाढ़, सूखा, प्राकृतिक उपद्रव व शत्रु से घिरे हुए किसी राज्य, देश व संपूर्ण विश्व के लिए भी माँ भगवती की आराधना परम कल्याणकारी है। इस पूजा में पवित्रता, नियम व संयम तथा ब्रह्मचर्य का विशेष महत्व है।
पूजा के समय घर व देवालय को तोरण व विविध प्रकार के मांगलिक पत्र पुष्पों से सजाना चाहिए तथा स्थापित समस्त देवी देवताओं का आह्वान कर उनके नाम मंत्रों द्वारा षोडशोपचार पूजा करनी चाहिए, जो विशेष फलदायिनी है। भविष्य पुराण के उत्तर पूर्व में महानवमी व दुर्गा अष्टमी पूजन के विषय में भगवान श्री कृष्ण से धर्मराज युधिष्ठिर का संवाद मिलता है, जिसमें नवमी व दुर्गाष्टमी पूजन का स्पष्ट उल्लेख है। यह पूजन प्रत्येक युग, सतयुग, त्रेता, द्वापर, कलयुग तथा कल्पों व मनवंतरों आदि में भी प्रचलित था। माँ भगवती संपूर्ण जगत में परम शक्ति, अनंता, सर्वव्यापिनी, भावगम्य आद्य आदि के नाम से विख्यात हैं, जिन्हें माया, कात्यायनी, काली, दुर्गा, चामुंडा, सर्वमंगला, शंकर प्रिया, जगत जननी, जगदम्बा, भवानी आदि अनेक रूपों में देव, दानव, राक्षस, गंधर्व, नाग, यक्ष, किन्नर, मनुष्य आदि अष्टमी व नवमी को पूजते हैं। बताते चलें कि आज दुर्गा अष्टमी का पर्व करनाल जिले में बड़ी धूमधाम के साथ मनाया गया है। हर कोई कंजक पूजन करता हुआ नजर आया। लोग सुबह सवेरे ही उठ गए और उन द्वारा हलवे, पूरी व छोले का प्रसाद बनाया गया। हर किसी ने अपनी श्रद्धा भाव के साथ कंजकों का पूजन किया और कंजकों का आशीर्वाद प्राप्त किया।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.